ये क्या बात हुई, तुमने ऐसा क्यों किया? हमें तो मानो जैसे तुम भूल ही गई। तुम्हें जो मन करे वो करती रहो। तुम इस तरह हाथ क्यों जोड़ रही हो बेटी?
भगवान के सामने हाथ जोड़ना ही चाहिए ना मामा।
ये क्या बेटी, क्या हुआ है तुम्हें?
अब मैं आपको क्या बताऊं, कैसे कैसे बताऊं, समझ नहीं आ रहा। अगर बता दूंगी तो आप परेशान होंगे, नहीं बताऊंगी तो मैं परेशान रहूंगी।
अरे बेटी, कल तुम सोमन गांव जाने के लिए निकली थी ना, वहां जाकर एक जगह पर रुक गई। मुझे लगा तुम थक गई हो, इसलिए मैं तुम्हारे लिए पानी लाने चला गया। पर जब मैं वहां वापस आया तब तुम वहां नहीं थी। फिर मैं तुम्हें ढूंढते ढूंढते परेशान होकर सुबह घर लौट आया, और तुम हो कि अजीबोगरीब बातें कर रही हो। क्या हुआ बेटी?
मैं समझ गई, सच्चाई पता चल गई है। मैं जानती हूँ कि आप कौन हैं और आपके लिए मैं कौन हूँ, अच्छे से समझ गई हूँ। इस जन्म में मैं आपका कर्ज नहीं चुका पाऊंगी। मेरे मेरे कारण आपको बहुत परेशानी उठानी पड़ी है, मेरे कारण आपका बहुत नुकसान हुआ। उसकी भरपाई ये शिवानी नहीं कर पाएगी।
बेटी, तुम बाकी सबके लिए शिवानी हो सकती हो, लेकिन तुम मेरे लिए हमेशा शैलू ही रहोगी।
यही बात तो मैं आपको नहीं बता पा रही हूँ कि आपकी शैलू तो जलकर राख हो चुकी है, मैं शिवानी हूँ। लेकिन ये सुनने के बाद आपका मन इसे सहन नहीं कर पाएगा। अभी मैं आपको ये बात नहीं बता पाऊंगी।
माया जी, इन घर वालों के साथ साथ आप भी मुझसे कुछ छुपा रही हैं।
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, वो तो मुझे लगा इसलिए कह दिया।
जुबान से निकले शब्द और कमान से निकले तीर कभी वापस लौटकर नहीं आते। बात करना है तो सोच समझकर बात करनी चाहिए, नहीं तो जिंदगी ना चाहते हुए भी परेशान करती है और जल्द से जल्द हमें खत्म भी कर देती है। खैर छोड़िए, त्रिशूल कहाँ है ये पता लगाना है ना, लोग कहाँ गायब हो रहे हैं ये भी पता लगाना है, तो जल्द से जल्द मैं सब पता लगा लूंगा। यहां छुपे हुए जितने भी राज हैं उनका पर्दाफाश करना है। Bye bye.
जैसे मालिक नहीं लौटे, रीना नहीं लौटी, वैसे ही मेरा बेटा नहीं लौटा तो? हाँ? नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं होगा। मैं ढूंढूंगा उसे, पता लगाकर ही रहूंगा मैं। कुछ भी हो जाए मुझे ये करना ही होगा। लेकिन कैसे, क्या करूं मैं? मां, मां, मैं जब भी परेशान हुआ करता था तुम ही मेरी सहायता करती थी, रास्ता दिखाती थी। मैं अभी बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गया हूं। सब त्रिशूल को मालिक का बेटा, मालिक का बेटा समझते हैं। सच कह रहा हूं मां, त्रिशूल, त्रिशूल मेरा बेटा है, वो आपका पोता है मां। वो कैसा है, कहां है? मैं जब भी ये सोचता हूं तो मुझे बहुत डर लगता है मां। मां, वो कहां चला गया है, कुछ तो बताइए मां। मां, मां, मेरी मदद कीजिए मां। मां ने एक बार एक तांत्रिक किताब का जिक्र किया था, उसी की सहायता लेता हूं। मां, आपकी बताई हुई किताब मिल गई मुझे। इसमें बताई हुई विधि विधान के अनुसार पूजा करके मैं अपने बेटे को ढूंढ निकालूंगा।
शिवानी कहाँ गई होगी, कुछ पता नहीं चल रहा।
और बताइए, कोई खास बात है? कल पूछने पर आपने गांव का नाम क्या बताया था?
अयोध्या।
ये नहीं था। क्या कह रहे थे आप लोग? हाँ, यहां से बहुत दूर गुजरात में, वहां सिलवासा, संजान, महाराष्ट्र बॉर्डर पे है, ऐसा कुछ कहा था ना?
वही तो।
कोई बात नहीं, आराम से सोचकर बताइए।
इसमें सोचने वाली क्या बात है। हमारा गांव वही है। हम काशी और अयोध्या तीर्थ यात्रा के लिए गए थे, फिर वहां से यहीं आ गए।
इतनी कम उम्र में कौन तीर्थ यात्रा करता है? आपके पति आखिर काम क्या करते हैं?
वो
हाँ, उन्होंने ही बताया था, डायमंड शेपिंग बिजनेस है, यही करते हैं ना आपके पति?
करेक्ट।
वैसे आपके पति की दुकान कहाँ थी?
सिलवासा में।
रानी बेन रोड में एक बहुत बड़ी हीरो की दुकान है, वही है ना?
हाँ वही।
मैं समझ गया, सब समझ गया, सारी बातें समझ आ रही हैं।
अभय, मुझे नींद आ रही है।
नींद तो मुझे भी आ रही है, क्योंकि मैं अब समझ गया हूं, मैं चैन की नींद सो पाऊंगा।
ठीक है, तो फिर अब हम सोने चलते हैं।
देखिए, मेरी बात समझिए, अभी मैं एक आग में जल रही हूँ। मेरे साथ रिश्ता रखेंगे तो इस आग में मेरे दुश्मनों के साथ साथ मेरे अपने भी मर सकते हैं। आपके त्याग के कारण मुझे ये नई जिंदगी मिली है। ऐसे इंसान को मुसीबत में नहीं डाल सकती। इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि आपको यहाँ से जल्द से जल्द चले जाना चाहिए। यहाँ से कहीं भी चले जाइए। यहाँ से निकलने में मैं आपकी मदद करूंगी, लेकिन मेरे साथ रहकर आप अपनी जिंदगी दांव पर मत लगाइए।
हम कहाँ जाए बेटी, तुम ही तो हमारा सहारा हो। जिए या मरे तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। तो अब तुम ही बताओ कि हम कहाँ जाएं? हमारा कौन है बेटी? हमारे तो बच्चे भी नहीं हैं। तुम्हें ही हमने अपनी बेटी की तरह पाला। सिर्फ तुम्हारे लिए जीकर तुम्हारा जीवन साकार करना ही हमारा उद्देश्य है। इस उद्देश्य को हम अधूरा कैसे छोड़ सकते हैं? बेटी, अगर हमारा तुम्हारे साथ रहने से तुम्हें कोई परेशानी हो रही हो, तुम्हें दुख हो रहा हो, अगर तुम पर हम बोझ बन गए तो हम यहां से अभी के अभी चले जाएंगे।
अरे मामा, मेरा ये मतलब नहीं था। यहाँ रहेंगे तो आप पर और कई मुसीबतें आ सकती हैं, ये कह रही थी।
अरे मेरी बेटी, तुम्हारे साथ रहने से अगर आने वाली मुसीबतों से अगर हमारी मौत भी आ जाए तो चलेगा। और फिर तुम इस तरह जाने के लिए कहोगी तो कहां जाएंगे? अगर मैं कहीं जाऊंगा तो मैं सिर्फ मर जाऊंगा। अगर तुम ये चाहती हो तो तुम्हें खुशहाल देखने के लिए मैं खुशी खुशी अपनी जान दे दूंगा बेटी।
मां, मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पता है मां। आपकी बताई हुई जो किताब मुझे मिली, उसी के हिसाब से मैंने सारे विधि विधान का पालन किया है। आप मेरे साथ रहकर मुझे मार्गदर्शित कीजिए मां। आपका आशीर्वाद प्रदान कीजिए, आशीर्वाद दीजिए मुझे मां। मुझे अपने बेटे से मिलवा दीजिए मां। मां, आप कहाँ हो मां? मुझे अपने पोते के पास ले चलिए ना। आओ मां।
ये आपके पास सुरक्षित रहेगा, आपका मार्गदर्शन करेगा।
ये क्या हो सकता है और इसे अजीत ने मुझे क्यों दिया होगा? वैसे मैं तो अजीत को इतने अच्छे से जानती भी नहीं थी, लेकिन फिर भी मुझ पर विश्वास करके उसने मुझे ये कैसे दे दिया? ऐसी क्या शक्ति है इसके अंदर?
मेरा आदिशेष अपने आदिशेष होने के बारे में भूल जाएगा, और सिर्फ इतना ही नहीं, वो तुम्हारे बारे में सब भूल जाएगा। तुम अगर उसे बताओगी कि तुम एक नागिन हो, तब भी वो नहीं सुन पाएगा। ये मेरा श्राप है।
ये कैसे हो सकता है? कैसे हो सकता है ये? जिस दुष्ट नागिन को मैंने खुद अपने हाथों से मारा, वो वापस वापस उसी रूप में कैसे लौट सकती है? मुझे और त्रिशूल को दूर करने के लिए उसने कितनी कोशिशें की थी। जो मर के आत्मा बन चुकी थी वो फिर से जन्म लेकर इतनी जल्दी कैसे?
नहीं, जो मर के आत्मा बन चुकी हो उसे वापस जिंदगी देना किसी दुष्ट शक्ति के बस की बात नहीं है। इसे एक और मौका किसी सात्विक शक्ति ने ही दिया होगा। वैसे उसके आने के बाद ही मेरा त्रिशूल गायब हुआ है। मतलब त्रिशूल के गायब होने के पीछे इसका हाथ भी हो सकता है। ए मोयांगिनी, मेरे त्रिशूल को गायब करने के बाद मेरे सामने तो नाटक करी है। तू घर वालों का विश्वास नहीं जीत पाएगी, तू उसके लायक ही नहीं है। ओ, अभी मैं तुमसे बात करने ही आ रही थी।
क्या हुआ?
बहुत दिनों से मुझे तुमसे एक बात पूछनी थी, इसलिए आ रही थी।
ओह अच्छा, क्या बात है?
तुम्हें किसी ने बंदी बना दिया था, तुम वहां से बचकर आई हो, ऐसा ही कहा था ना? कौन है वो? तुम्हें किसने बंदी बनाया था?
उसके बारे में सोचते ही मुझे बहुत डर लगता है शिवानी। ये सब तुम अभी मुझसे क्यों पूछ रही हो?
ताकि तुम अपने डर पर जीत हासिल कर पाओ, इसलिए तो मैं इतने दिनों बाद तुमसे ही पूछ रही हूँ।
छोड़ो शिवानी, इस घाव के बारे में मैं भूलने की कोशिश कर रही हूँ।
पर उस घाव को कुरेद कर इन्वेस्टिगेशन करने के लिए सीआईडी ऑफिसर यहाँ आ गए हैं।
मां, रास्ता दिखा दिया तुमने, अब त्रिशूल मिल जाएगा। हे महामाई, कहाँ है मेरा बेटा? उसके पास ले चलो मुझे।
तुम्हारे पास सच बताने के अलावा और कोई रास्ता नहीं। अब तुम उन्हें क्या जवाब दोगी?
जवाब क्या देना है शिवानी? मुझे इन सब के बारे में कुछ भी याद नहीं है। मैं कितने दिनों तक दिग्बंधन में थी, मुझे तो ठीक से ये भी याद नहीं है। मैं जब त्रिविक्रम से मिलने यहाँ आई थी तब बंदी बन गई थी। उसके बारे में जब मैं सोचती भी हूँ तो मुझे मर जाने का मन करता है।
ये तो घर के अंदर जा रहा है, मतलब मेरा बेटा घर लौट आया।
बेटा, ये कैसी माया है? मैं तो यहां अपने बेटे को ढूंढते हुए आया था, तो इस पुलिस के पास कैसे पहुंच गया? मेरी की हुई पूजा में, मेरे बोले हुए मंत्रों में कहीं कुछ गलत तो नहीं हो गया? जरूर मुझसे कोई गलती हुई है, या फिर ये दीप इसे ही मुझे दिखाकर इसे मेरा बेटा कह रहा है। नहीं नहीं, ऐसा तो नहीं हो सकता। शायद उन मंत्रों में, उस पूजा में ही शक्ति नहीं थी, इसलिए यह दीप अपनी राह भटक गया। उस किताब को पढ़कर पूजा करने का कोई फायदा नहीं हुआ। मुझे अपने बेटे को किसी और तरीके से ढूंढना होगा।
पिताजी यहां क्या कर रहे थे? मैं ही इस घर का बेटा त्रिशूल हूं, मैं किसी को बता ही नहीं पा रहा हूं। मेरा रूप, चेहरा बदल गया है कहूंगा तो कोई मुझ पर यकीन नहीं करेगा। मेरे पास जितना वक्त है उसमें मुझे सारी परेशानियां सुलझानी होंगी। पहले मुझे मेरा रूप हासिल करना होगा, नहीं तो मैं ही फंसूंगा और ये सीआईडी ऑफिसर अभय भी फंसेगा।
आखिर ये लड़का है कौन और इसका मकसद क्या है? अरे उसे तो इस घर की सारी बातें पता है, किसने बताई होंगी? इस घर में से या फिर किसी बाहर वाले ने? मेरे जो दोस्त सारे मारे गए उनके बारे में पता है इसे। घर वाले ऑफिसर के साथ अनजानों की तरह व्यवहार कर रहे हैं, तो फिर ये कौन हो? आफ्टर ऑल ये असली ऑफिसर है, इस बात पर यकीन नहीं है मुझे। और ये नकली है, इसे प्रूव कैसे करूं? क्या करूं? यस, लोहे को लोहा काटता है। उसके डिपार्टमेंट से पूछताछ करता हूं। इस नंबर से फोन करूंगा तो नहीं, उसके नंबर से फोन करूंगा।
क्या बात है, दिग्विजय जी का फोन आ रहा है।
Hi sir.
कहिए सर, बहुत समय बाद मुझे याद किया।
सुनिए घर वाले सब यहां आइए। हेलो, सब लोग बाहर आइए। आइए गोविंद, आइए नंदिश, आइए आइए मां। बाकी सब कहां हैं? आइए आइए जल्दी आइए।
बात क्या है?
बताता हूं मिस्टर धनंजय, मैं इस घर में आया हूं इस घर में छुपे हुए राज जानने के लिए और फिर उन्हें सॉल्व करने के लिए। आप लोगों ने मुझे कई सारी बातें बताई हैं और कई बातें थी जो मैंने पता लगाई हैं। ये सारी बातें मैंने पुलिस डिपार्टमेंट में अपडेट कर दी हैं और उन्होंने इन सारी बातों की खाल उतारकर मुझे ढेर सारी इंफॉर्मेशन दी है। उनके हिसाब से आप ना गुजरात वाले हैं एंड you ना ही आप चंडीगढ़ से आए हैं। आपने क्या कहा था कि इनका डायमंड का बिजनेस है, है ना? एंड आपने कहा था सोने की दुकान है, बट सच्चाई यह है कि इनकी ना कोई सोने की दुकान है ना ही डायमंड का बिजनेस है। कुछ है तो बस। तो अब मुझे सच्चाई जाननी है। आप सबको मुझे कुछ भी छुपाए बिना सच बताना होगा। एंड you माया, आपकी हरकतों से आप इंसान लगती ही नहीं है। ना ही आपने मुझे अपने गांव के बारे में बताया है, लेकिन मैं पता लगा लूंगा। आप भी मुझसे कोई बहुत बड़ी बात छुपा रही हैं, लेकिन मैं वो भी पता कर लूंगा। एंड you, सबने मान लिया था कि आप मर चुकी हैं। थोड़े दिनों बाद आप वापस लौट आती हैं। उस बीच में आप कहां गई थी? और नंदिश जी, आप विश्वासी इंसान हैं ये मैं जानता हूं। विश्वासी लोगों के पीछे भी कोई ना कोई कहानी होती है। आपका मुखौटा भी मैं उतारूंगा। तो आप सब लोग कुछ नहीं बोलने वाले हैं, फिर भी मैं सच्चाई का पता लगाऊंगा। आप सब लोग मुझसे चाहे कुछ भी छुपा ले, मैं सच्चाई जानकर ही रहूंगा। मिस्टर धनंजय, आप कुछ बोल क्यों नहीं रहे हैं? कुछ कहिए।
क्या कहूं मैं? तुम मेरे घर वालों से ऐसे बात नहीं कर सकते हो, समझे? तुम्हें किसने भेजा है यहां पर?
ये सब बातें आप मुझसे नहीं पूछ सकते हैं।
लेकिन मैं तो पूछ सकता हूं ना।
Hello sir, I am Dhananjay, Digvijay's brother.
I am Vinay Shetty, DIG of police. इस घर में आए सीआईडी ऑफिसर आप ही हैं क्या?
Yes sir, inspector Abhay, CID department.
आपके आने का कारण?
सर, इस घर से एक के बाद एक लोग गायब हो रहे हैं और उनकी मौत हो रही है। इसके पीछे जरूर कोई ना कोई राज है, ऐसा मेरा शक है।
नहीं सर, ये झूठ बोल रहा है, ये फरेबी इंसान है।
What do you mean?
Yes sir, inspection के बहाने ये घर की बहू बेटियों को परेशान कर रहा है, इसे अपने साथ ले जाइए। अरे आप भी कुछ कहिए, इसे निकालना है या नहीं? बोलो शिवानी, इसका असली चेहरा क्या है बताओ।
मैं क्या कहूंगी अंकल?
शायद तुम्हें पता नहीं, जब तुम सो रही थी तब आधी रात को तुम्हारे कमरे में घुसने की कोशिश कर रहा था। सर, इसकी सोच में खोट है। I am telling you, he is a fraud. Please इसे यहां से ले जाइए। ऐसे पुलिस ऑफिसर को मैं घर में नहीं रख सकता।
आपको यहाँ इस केस का इंस्पेक्शन करने के लिए किसने भेजा है?
आईजी मंजूनाथ जी ने, उन्होंने ही मुझे यहां भेजा है।
वो तुम्हें यहां क्यों भेजेंगे? किसने कंप्लेन किया? ना तो मैंने किया और ना ही मेरे घर वालों ने किया है। पूछ सकते हो तुम्हें यहां रहने की क्या जरूरत है? बोलो।
एक्सक्यूज मी, मैं यहां बिना वजह नहीं आया हूं सर, मेरे पास रीजन है।
मतलब?
एक मिनट।
क्या हुआ सर?
आपके भाई दिग्विजय,
मतलब कंप्लेन करने वाले मेरे भैया हैं? नेवर, वो ऐसा कर ही नहीं सकते। वो इस गांव में है ही नहीं, मिसिंग है। भला वो कंप्लेन क्यों करेंगे बताइए?
चाहे तो आप खुद ही देख लीजिए।
नंदीश,
हाँ बिल्कुल, ये मालिक की ही लिखावट है, उन्हीं का सिग्नेचर है।
ये साजिश होगी इसकी। भैया कहां है, कैसे हैं, कोई नहीं जानता।
ये आप इतने विश्वास के साथ कैसे कह सकते हैं? आप तो ऐसे बात कर रहे हैं जैसे आप ही दिग्विजय हैं। देखिए, दिग्विजय जी ने मुझे सुबह कॉल किया था। उन्होंने कहा मेरे घर पर कोई पुलिस ऑफिसर आया है, जरा देख लीजिए।
मिस्टर अभय, आपको अगर किसी भी प्रकार की मदद की जरूरत पड़े तो मुझे कॉल कर लेना।
Sure sir.
अब मैं चलता हूँ।
पिताजी कैसे कॉल कर सकते हैं?
इस Trishna और Dakshayini पर शक करने के लिए मेरे पास बहुत सारी वजहें हैं और शक ना करने के लिए एक भी वजह नहीं है। इस घर पर जो मुसीबतें आ रही हैं, कहीं ये दोनों ही तो वजह नहीं। त्रिशूल का गायब होना और घर में पुलिस का आना। वैसे त्रिशूल के गायब हो जाने से घर में सभी परेशान हैं, दुखी हैं, चिंतित हैं, लेकिन जो Trishna त्रिशूल से शादी करने के लिए इतना तड़प रही थी, उसे तो कुछ पड़ी ही नहीं है। कोई दुख नहीं है, कोई चिंता नहीं है। मतलब कहीं त्रिशूल के गायब होने के पीछे उस Trishna का ही हाथ तो नहीं है?
कंप्लेंट करके अनजान बनने का नाटक क्यों कर रहे हो?
तुम्हारा मकसद क्या है दिग्विजय?
चुप, बहुत बोल लिया तुमने। तुम्हें लगता है कि सारी गलती मेरी है? आखिर मैं क्यों कंप्लेन करके पुलिस वाले को घर बुलाता, जिसकी वजह से हमें इतनी परेशानी हो रही है?
मान लिया तुम सच कह रहे हो, तो फिर तुम्हारी ही लिखावट, तुम्हारे ही हस्ताक्षर वाले उस कंप्लेंट के प्रति उसके हाथ में किसने दी?
यही तो पता लगाना है। हमें लगा कि ये डुप्लीकेट है, लेकिन ये तो ओरिजिनल है। उसका आईडी कार्ड और पुलिस ऑफिसर ने इसकी पहचान भी की है, यानी ये गलत नहीं है। तो फिर ये कैसे हो सकता है? एक तो मैंने कंप्लेन नहीं की, साइन नहीं किया, मैं ऐसा बोल भी नहीं सकता। और दूसरी ओर अभय यहां किसी और उद्देश्य से आया है यह भी नहीं कह सकता, क्योंकि मेरे पास दिग्विजय का चेहरा नहीं है। अब अभय हमें किस तरह से परेशान कर सकता है यह सोचना पड़ेगा।
उससे पहले हम ही उसे खत्म कर देते हैं। हमारे शक्तियों का इस्तेमाल कर उसका सर्वनाश कर देंगे। जो हमारे रास्ते का कांटा बनते हैं, हम उन्हें हमारे रास्ते से ही हटा देंगे। ये हमारी संयम की परीक्षा ले रहा है। अगर हद से ज्यादा कोई हमें परेशान करे तो हम उसे खत्म कर देते हैं।
जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं। मैं इंक्वायरी करके पता लगाऊंगा कि ये है कौन, और उसके बाद उसके साथ क्या करना है ये तय कर लेते हैं।
अभी तो हम उसे कुछ नहीं करेंगे, लेकिन अगर उसने हमें परेशान किया तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा। तब हमसे संयम रखने की अपेक्षा मत करना, याद रहे।
आपने ऐसा क्यों किया सर? आपने मुझे बताया क्यों नहीं कि मेरे मालिक ने ही आपको यहां भेजा है? ये बात क्यों छिपाई? न जाने मेरे मालिक कहां हैं, कैसे हैं और क्या कर रहे होंगे वो। मैं आपके पैर पकड़ता हूं सर।
पिताजी, सर ये आप क्या कर रहे हैं सर? मैं आपका बेटा हूं। मतलब मैं आपके बेटे जैसा हूं, आप मेरे पैर मत पकड़िए, मुझे ये सब नहीं पसंद सर।
तुम मेरे बेटे क्यों होगे भला? मेरा बेटा तो त्रिशूल है, और मैंने तो तुम्हारे पैर सिर्फ इसलिए पकड़े थे ताकि मालिक कहां है ये पता लगा सकूं। उसके बाद मुझे नागमणि हासिल करनी है। क्यों सर, क्या हुआ है? आप कुछ बोल क्यों नहीं रहे हैं? मालिक कहाँ है सर? वो ठीक तो है ना? वो किसी परेशानी में तो नहीं है? कहिए ना सर।
कृपा करके शांत हो जाइए प्लीज।
कैसे शांत हो जाऊं मैं? मालिक गायब है, उनकी बेटी भी गायब है और अब त्रिशूल भी गायब है। अपना दर्द मैं किसी से नहीं बोल पाता हूं। दिल में दुखों का पहाड़ बन गया है सर। मर जाने का दिल करता है सर।
ऐसी बातें मत कीजिए सर, ऐसी बातें मत कीजिए, अपने आप को संभालिए।
इसका बर्ताव मेरे दिल में शक पैदा कर रहा है। हमसे छुप छुप कर अगर ये यहाँ आ रहा है तो कहीं ये हमारे खिलाफ षड्यंत्र तो नहीं रच रहा। ये कहाँ जा रहा है, किससे मिलने जा रहा है, सब पता लगाना पड़ेगा।
मुझे अच्छे से याद है, जो दिग्विजय हमें मारने आया था वो हमारे हाथों ही मरा था, तो उसके बाद वो लौट कर कैसे आ सकता है? आखिर ये सब हो क्या रहा है? मरी हुई मायांगिनी जिंदा हो गई और उसके बाद दिग्विजय का लिखा हुआ पत्र मिल रहा है, और अब ये दिग्विजय के कंप्लेंट करने पर पुलिस भी यहाँ आ गई है। ये सब कैसे हो सकता है? ओह, ये यहीं पर है।
<clears throat>
क्या हुआ?
नहीं, कुछ नहीं। वो आप सच में कंप्लेंट की वजह से ही यहाँ पर आए हैं?
आप ऐसा क्यों पूछ रही हैं? मैंने कहा तो सही, और इसके अलावा सबूत के तौर पर लिखी हुई कंप्लेंट भी दिखा दी थी।
हाँ दिखाई, लेकिन मुझे उस पर यकीन नहीं हो रहा है।
यकीन क्यों नहीं हो रहा है?
वो दिग्विजय अंकल को घर छोड़े बहुत दिन हो चुके हैं। वो कहाँ है किसी को पता भी नहीं है। उन्होंने कभी किसी को फोन भी नहीं किया है, ना वो किसी से मिले हैं। दिग्विजय अंकल अब आपके पास जाकर कंप्लेंट कैसे करवा सकते हैं? मेरा मतलब अंकल तो खुद ही गायब है ना। उस दिन जब आप घर आए थे तो आपने कहा था कि दिग्विजय अंकल, रीना, त्रिशूल ये सब गायब हुए हैं, उन्हें ढूंढने आया हूँ। हाँ, दिग्विजय अंकल तो गायब ही है ना, तो फिर वो आकर कंप्लेंट कैसे फाइल करा सकते हैं?
गुरुजी,
क्या हुआ दिग्विजय?
दिन गुजरते जा रहे हैं और समझ में नहीं आ रहा अपने लक्ष्य को कैसे हासिल करेंगे। घर में घुसा पुलिस ऑफिसर सामान्य व्यक्ति नहीं है। उसके आने के पीछे जरूर कोई बुरा उद्देश्य है।
क्या हुआ विस्तार में बताओ दिग्विजय।
वो पुलिस ऑफिसर झूठ बोल रहा है, कहता है दिग्विजय ने कंप्लेन की है इसीलिए आया हूं, जबकि मैं ही दिग्विजय हूं। कुछ तो चल रहा है उसके दिमाग में गुरुजी।
दिग्विजय, तुम्हारे साथ महाशक्तिशाली दो पिशाचनियां भी तो हैं। ऐसा होते हुए तुम डर क्यों रहे हो?
अरे गुरुदेव, वो तो बस नाम की हैं, काम की नाकाज की, दुश्मन अनाज की। तंत्र मंत्र में माहिर होंगी, माना शक्ति भी है उनके पास, लेकिन इस दुनिया के बारे में वो ज्यादा कुछ नहीं जानती हैं। वो पुलिस अधिकारी सवाल पर सवाल करके इनका मुंह खुलवाने की कोशिश कर रहा है गुरुजी। और परेशानी की बात यह है कि वो दोनों अपने गांव का नाम अलग अलग बता रही हैं, इससे उसका शक बढ़ गया है।
अब तुम क्या करने की सोच रहे हो दिग्विजय?
दिन ब दिन परेशानियां बढ़ती जा रही हैं और मुझे इनसे मुक्ति चाहिए। मुझे उन दोनों औरतों से मुक्ति आप ही दिला सकते हैं। उनका संहार करना होगा।
पर वो तो तुम्हारा साथ दे रही है ना?
मुझे बस उनसे अपना रूप चाहिए था और आप तक पहुंचना था, इसीलिए मैंने उनकी मदद ली थी। लेकिन उनकी मदद ने मुझे परेशान करना शुरू कर दिया है।
नागमणि को हासिल करने के लिए उन्हें दूर करना ही होगा, इसीलिए उनका सर्वनाश करना बहुत जरूरी है और उनका संहार मैं करूंगा। नागमणि पर सिर्फ मेरा हक है, उसकी शक्तियों से मुझे अमर होना है।
उन मंत्रवादिनियों की तंत्र मंत्रों की विद्या से युद्ध करने के लिए मैं तैयार हूं, तुम चिंता मत करो।
वो दिग्विजय दुष्ट है। वो हमें यहाँ पर कोई नागमणि सौंपने के लिए नहीं लाया, बल्कि नागमणि हासिल करने के बाद वो हमें मारने वाला है।
ये तुम क्या कह रही हो Trishna? क्या तुम सच कह रही हो?
हाँ दाक्षायणी, हमने ऐसे इंसान को जिंदगी दे दी दाक्षायणी। ऐसे इंसान को जीने का कोई हक नहीं।
हाँ Trishna, धोखा देने वालों को मृत्युदंड ही देना चाहिए।
घर में जो ये Trishna और दाक्षायणी आए हैं, उन पर अभय को भी शक हो रहा है। और जो शक अभय को अभी हुआ है वो मुझे पहले भी हुआ था, क्योंकि उन दोनों की बातें, उनका हाव भाव बहुत ही अजीब सा है। घर से किसी भी वक्त बाहर चले जाते हैं, कभी भी लौट कर आ जाते हैं। जब सब घर वाले साथ में होते हैं तो वो दोनों हमेशा दूर खड़े रहकर आपस में खुसफुस करते हैं, और जब पास जाओ तो तुरंत अपनी बात बदल लेते हैं। कोई तो बात है, ये दोनों हम सबसे कोई बड़ी बात छुपा रही हैं, मुझे ऐसा लगता है। इन सारी समस्याओं के पीछे कहीं इन्हीं दोनों का हाथ तो नहीं है, ऐसा भी हो सकता है ना। मुझे जल्द से जल्द इसके बारे में पता लगाना होगा।
दिग्विजय, लगता है तुम कहीं बाहर गए थे।
गुरुजी के पास गया था,
ओह, तो क्या कहा गुरुजी ने?
वही जो इस वक्त हमारे घर में है, ऑफिसर अभय। दिन ब दिन हमारी परेशानियां बढ़ा रहा है। बिना किसी को शक हुए उसे रास्ते से हटाने के लिए मैं कोई उपाय पूछने गया था।
तो फिर तुम्हारे गुरुजी ने कोई उपाय सूचित किया?
गुरुजी के पास हर मुसीबत का उपाय होता है। तुम्हारे रास्ते में अब जो भी आएगा उसे रास्ते से हटाने का विधान शुरू करता हूं मैं, ऐसा कहा है उन्होंने।
तुमने अपने गुरुजी से नागमणि के बारे में कोई बात नहीं की क्या?
नागमणि के बारे में मैं उनसे क्यों पूछूंगा भला? हाँ, नागमणि को ढूंढने में वो मेरी मदद करेंगे ऐसा कहा था उन्होंने। कारकोटक अमावस्या से पहले नाग तुम्हें परेशान करेंगे ऐसा कहा है। इससे ज्यादा वो हमारी क्या मदद करेंगे, तो मैंने उनसे कुछ पूछा नहीं।
मतलब नागमणि को हासिल करने की हमारे अलावा और कोई कोशिश नहीं कर रहा। तुम्हारे गुरुजी उसे ढूंढ पाएंगे या नहीं पता नहीं, लेकिन हम उसके बारे में जरूर पता लगाएंगे।
वैसे एक बात तो है, मुझे तुम पर पूरा विश्वास है।
लेकिन मुझे उस पर विश्वास नहीं है Trishna. तुमने सही कहा, वो नागमणि हासिल करने के लिए कुछ भी कर सकता है। जल्द से जल्द नागमणि हासिल करने का हमें दूसरा रास्ता ढूंढना होगा।
Dakshayini, आज मेरा तीसरा दिन है, मेरे यौवन का आखिरी दिन है। आज मुझे रक्त आहार की जरूरत है। किसी ना किसी युवती की बलि देकर मेरे यौवन की रक्षा करने के पश्चात नागमणि को ढूंढने की कोशिश करते हैं।
दिग्विजय हमारे रास्ते का कांटा बन चुका है, उसे सबक सिखाना ही पड़ेगा।
त्रिशूल, तुम कहाँ चले गए? कहकर गए थे जल्दी आऊंगा, लेकिन अब तक नहीं आए। हे भगवान, मुझे त्रिशूल से मिलने का बहुत मन कर रहा है। प्लीज प्लीज वो जहां कहीं भी हो उसे मेरे पास ले आइए, या फिर मुझे उसके पास ले जाइए भगवान। हे परमेश्वर, मुझे उससे मिलना है, मुझे अपने त्रिशूल से मिलना है।
तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि तुम ही त्रिशूल हो? कहकर गए थे कि जल्दी लौटूंगा और इस रूप में लौट कर आए। मुझे बताना ठीक नहीं समझा क्या? पता है मैं तुम्हारा कितना इंतजार कर रही हूँ।